आज के वीडियो में हम आपको स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का bank statement आपके खुद के अकाउंट का कैसे डाउनलोड करना है ये बताएंगे। अब देखिए भैया जी, डाउनलोड करना बहुत ही आसान है, लेकिन स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने bank statement से रिलेटेड एक नहीं भैया जी तीन तीन ऑप्शन हमारे सामने लाके रखे हैं और इस वीडियो में हम आपको वही बताने वाले हैं। और ये बताने के लिए हम आपको ले चलेंगे हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे।
सबसे पहले आपको अपने एसबीआई इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन कर लेना है। हमने पहले से ही लॉगिन किया हुआ है। कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए, bank statement के लिए आपके पास दो विकल्प होंगे, यानी दो ऑप्शन होंगे। पहला है e statement and second is account statement. अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है? ई स्टेटमेंट के लिए आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। रजिस्ट्रेशन करने का जो प्रोसेस है बहुत ही सिंपल है। आपका जो ईमेल आईडी होता है उसे डालना होता है और उसके बाद आपका जो स्टेटमेंट है यानी ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट है वो मंथली आपके उस ईमेल आईडी पे बैंक द्वारा भेजा जाता है। अब जो दूसरा ऑप्शन है अकाउंट स्टेटमेंट, भैया जी हमें इसी से काम है तो हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही अकाउंट स्टेटमेंट का पेज खुल के आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ऊपर में आपसे ये कहा जा रहा है सेलेक्ट एन अकाउंट। कहने का मतलब भैया जी, जैसे कि आपने करंट अकाउंट भी खुलवा के रखा है, सेविंग अकाउंट आपका है या फिर लोन अकाउंट है, तो इस तरह के कई सारे अकाउंट होते हैं। तो जो भी अकाउंट है और जिस अकाउंट का आपको स्टेटमेंट चाहिए तो आपको वो सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पे जो अकाउंट है वो एक ही है, सेविंग अकाउंट। तो इस हमारा जो अकाउंट है वो पहले से सेलेक्ट किया हुआ है। अगर आपका मल्टीपल अकाउंट होगा तो आपको जिस अकाउंट का स्टेटमेंट चाहिए होगा तो आप उस अकाउंट को चूज कर लेंगे। अकाउंट चूज करने के बाद नीचे में आपसे कहा जा रहा है select option for the statement period, मतलब आपको जो स्टेटमेंट है वो कब का चाहिए। अब यहाँ पे आपके सामने चार ऑप्शन रखे गए हैं, by date, by month, last six month और financial year. बाय डेट में यहाँ पे आपको तारीख डालना पड़ेगा कि कितने से कितने तक का आपको स्टेटमेंट चाहिए, तो स्टार्ट डेट, एंड डेट आपको इंटर करना पड़ेगा। अगर आपको मंथली चाहिए तो बाय मंथ वाला ऑप्शन आप चूज करेंगे और मंथली यानी जैसे 1 जनवरी से लेके आप मार्च तक का स्टेटमेंट चाहते हैं तो वहां पे मंथली आप अपना स्टेटमेंट ले पाएंगे। उसके बाद है लास्ट सिक्स मंथ, यानी लास्ट सिक्स मंथ का जो आपका ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट है जब आप वो चूज करेंगे तो आपका वो डाउनलोड हो जाएगा। लेकिन भैया जी हमें चाहिए financial year स्टेटमेंट। अब, अब देखिए यहाँ पे अगर आप आईटीआर वगैरह फाइल करते होंगे, टैक्स पे करते होंगे, तो वहां पे हमें financial year यानी एक साल का स्टेटमेंट मांगा जाता है, जो कि मेरा financial year transaction statement होता है। तो मैं ये वाला ऑप्शन चूज करूंगा। जैसे ही हम financial year चूज करते हैं तो इस साल का जो financial year है यानी 2020 से लेके 2021 तक का आपका स्टेटमेंट जो है वो डाउनलोड होगा।
ओके, तो आप यहाँ पे क्लिक करके जिस भी financial year का आपको स्टेटमेंट चाहिए तो वो आप चूज कर सकते हैं। मुझे जो है 2020 से 2021 का चाहिए तो यहाँ पे मैं इसे सेलेक्ट ही रहने दूंगा। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलता है फॉर्मेट। कहने का मतलब ये है कि अगर आप सिर्फ स्टेटमेंट देखना चाहते हैं तो व्यू पे ऑलरेडी क्लिक किया हुआ है, बट अगर आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे आपको फॉर्मेट चूज करना पड़ेगा। जैसे डाउनलोड आप किस में करना चाहते हैं, एम एस एक्सेल में, या फिर आप पीडीएफ में डाउनलोड करना चाहते हैं, या फिर अगर आपका डिजी लॉकर है तो आप उसमें जो है अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जो है मैं ऑप्शन चूज करने वाला हूँ डाउनलोड इन पीडीएफ फॉर्मेट। आप अपने अनुसार जो भी ऑप्शन है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ऑप्शन चूज करने के बाद सिंपली आपको नीचे गो वाले बटन पे क्लिक कर देना है। दैट्स इट. अब आप देख सकते हैं नीचे में जो है हमारा, अ, जो पीडीएफ फाइल है वो डाउनलोड हो चुका है। इसे मैं थोड़ा खोल के भी आपको दिखा देता हूं कि किस तरह से दिखने वाला है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है पहले आपका सारा बैंक अकाउंट डिटेल, यानी आपका जो डिटेल है पर्सनल डिटेल, वो यहाँ पे आपका शो होगा, और उसके नीचे जो भी मेरा क्रेडिट हुआ है या फिर मेरा डेबिट हुआ है तो वो सारा एक साल में कितना मेरा क्रेडिट हुआ है, कितना मेरा डेबिट हुआ है। और इस स्टेटमेंट को आप अपने आईटीआर या फिर इनकम टैक्स वगैरह में अगर मांगता है वहां पे तो आप दे सकते हैं।
तो हमने आपको बता भी दिया यानी ई स्टेटमेंट और अकाउंट स्टेटमेंट के बीच में क्या फर्क है, और हमने आपको दिखा भी दिया कि स्टेटमेंट किस तरह से आपको डाउनलोड करना होता है। अगर आप आरटीआई वगैरह फाइल कर रहे हैं, टैक्स वगैरह पटाते हैं, तो भैया जी वहां पे जैसा कि हमने आपको बताया एक साल का बैंक स्टेटमेंट मांगा जाता है। तो वो जो एक साल का बैंक स्टेटमेंट है जो कि financial year मेरा होता है, तो वो स्टेटमेंट अब आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन अगर मुझे पर्टिकुलर किसी एक सर्विस का स्टेटमेंट चाहिए तो फिर उसके लिए क्या करना पड़ेगा? कहने का मतलब यह है कि अगर ट्रांजैक्शन मेरा यूपीआई के थ्रू हुआ है तो मुझे यह जानना है कि यूपीआई के थ्रू मेरा कितना ट्रांजैक्शन हुआ है, तो वो चीज देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। या फिर मान लेते हैं पर्टिकुलर किसी एक कंपनी, जैसे अगर आपका Amazon पे एफिलिएट मार्केटिंग वाला आपने ज्वाइन किया हुआ है, या फिर जाके फ्लिपकार्ट का लिंक वगैरह शेयर करते हैं तो वहां से आपको कुछ कमीशन मिलता है, तो वो आपको कैसे पता चलेगा कि फ्लिपकार्ट से आपको कितना अमाउंट क्रेडिट हुआ है या फिर Amazon से आपको कितना अमाउंट क्रेडिट हुआ है। तो ये चीज का स्टेटमेंट आप कैसे देखेंगे और कैसे डाउनलोड करेंगे। ऐसे हम ये बता दें कि ये भी चीज आप कर सकते हैं। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ये वाला ऑप्शन भी हमारे सामने लाके रखा है, लेकिन इसके लिए क्या करना पड़ेगा वो हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे। फिलहाल इस वीडियो को हम इतना ही रहने देते हैं और मिलते हैं हम अगले वीडियो में आपसे।